आज के वीडियो में kamala devi harris के Unknown Facts को जानेंगे। kamala devi harris के पिता डोनाल्ड हैरिस अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर थे और उनकी मां डॉक्टर श्यामला गोपालन साउथ इंडियन थी। उनके मैटरनल ग्रैंडफादर नाना जी इंडियन सिविल सर्विस में थे, जिनसे उन्हें पब्लिक सर्विस की प्रेरणा मिली। भारतीय सभ्यता में कमला का मतलब लोटस है और हिंदू साहित्य में kamala devi का मतलब गॉडेस लक्ष्मी है, जिसे धन का प्रतीक माना जाता है। kamala devi harris की राष्ट्रीयता अमेरिकन है। इनकी सात साल की उम्र में ही उनके पेरेंट्स का डाइवोर्स हो गया था और Kamala harris अपनी मां और बहन के साथ रहने लगी। महज तेरह साल की उम्र से ही Kamala harris पॉलिटिक्स में शामिल हैं और आज छप्पन साल की उम्र में व्हाइट हाउस की तरफ मूव कर चुकी हैं। दो हज़ार दस में हैरिस कैलिफोर्निया की अटॉर्नी जनरल रह चुकी हैं और दो हज़ार इक्कीस में आज अमेरिका की फर्स्ट ब्लैक या फर्स्ट फीमेल वाइस प्रेसिडेंट बनी है।